अब जब भी आप कोई भी दीपक देखते हैं, जलाते हैं, उसकी आकृतियाँ बहुत बदलती हैं। कईयों के इष्ट अलग अलग होते हैं, उसकी वजह से भी आकृतियाँ बदलती हैं, साधना की वजह से भी आकृतियाँ बदलती हैं, त्योहारों की वजह से भी आकृतियाँ बदलती हैं, कुछ ऐसे दिन होते हैं जो जागृत होते हैं उनसे भी आकृतियाँ बदलती हैं। BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर आपका स्वागत है। हमारी इंस्टा पर भी आईडी है BABA KA AASHIRWAD, आप वहाँ पर भी फ़ोटो वीडियो भेज सकते हैं। अगर आप रोहतक हरियाणा के आसपास के हैं तो शनिवार और रविवार को दरबार लगता है, आप आ सकते हैं। और लाइव के माध्यम से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम लाइव के माध्यम से आपको आपके प्रश्नों का हल नहीं बताएंगे, बिल्कुल बताएंगे, बस थोड़ा सा समय लग जाता है। अब हमारे पास प्रश्न आ रहा है कि दीपक में अगर कटार बनता है, क्यों बनता है या क्या संकेत है। देखो, जब भी कोई भगत है वो माता महाकाली की आराधना करता है या कोई ऐसे देव जिनका शस्त्र कटार है, जिन्होंने शस्त्र धारण कर रखा है कटार को, वो क्यों कटार की आकृति बना देते हैं? उसका कारण ये है कि कोई भी मनुष्य है उसके जीवन में एक जैसे ग्रह नहीं रहते हैं, एक जैसा उसका समय नहीं रहता है। कई बार कोई पाप पुण्य या करा कराया या कोई भी किसी के द्वारा हम पर कोई क्रिया कर दी जाती है या कोई भी हमारे लिए बुरा कर दिया जाता है या कोई हमारा ग्रह ही खराब हो जाता है, तो उस टाइम आप देखोगे कि आपकी जोत पर कटार बन गई है। अब वो कटार क्यों बन गई है? क्योंकि जो माता ने कटार अपने हाथ में इसलिए धारण की है क्योंकि कटार से वो सारे हमारे दुखों को दूर करते हैं। अगर कोई नेगेटिव शक्ति आई है उसको दूर करती हैं, अगर कोई हमें तंग करते हैं तो उनको दूर करती हैं। तो कटार की जो आकृति है वो बहुत अच्छी होती है। इसका मतलब आपके आराध्य देव ने जो आप पर संकट आया है उसको दूर किया है, वो आपको उस समस्या से दूर लेकर आ रहे हैं। अभी पीछे से हमारे पास एक मैसेज आया यूपी से, उन्होंने कहा कि उनकी आकृति कटार की बन रही है कई दिनों से, तो किसी पास कोई भगत होंगे उनके पास गए तो उन्होंने कहा कि बहुत बड़ा संकट आ गया है और आप इक्यावन सौ रुपये दो, मैं ये कर दूंगा आपको। तो मैं बता देती हूँ, जब भी कटार है बन रही है इसका मतलब यही है कि माता आपके संकटों को दूर कर रही है। आपको इधर उधर भागने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ अपना जाप बढ़ा सकते हैं, माँ को धन्यवाद कर सकते हैं, माँ का आप कीर्तन कराएं। ये मत सोचा करो कि किसी भगत को, अगर जैसे आप हैं, हमसे भी अपना कोई कार्य कराती हैं, हम आप ये कहें कि आप माता जी इतने पैसे लेकर हमारा ये कार्य कर दो, हमारे नाम का यज्ञ कर दो, जाप कर दो, हवन कर दो, कर देते हैं, पर उससे सामने वाले को बहुत कम लाभ मिलता है। इसलिए स्वयं करने पर विश्वास करना चाहिए। अगर समय नहीं है तभी किसी भगत से आप जाप करवाएं, अन्यथा।